जमी पर बैठ कर क्यों आसमान देखता है? पंखों को खोल जमाना सिर्फ उडान देखता है आज दूसरा दिन है, मंडे है, सुबे के पाच बज गय है आसमान ने लाल रंग की चादर ओड़ ली है मैंने भी अपने पूजा पाठ का सहरा इंतजाम कर लिया है कुछ फूल और कुछ चीजे जो भी मेरे पास थी मैंने वो सब लाके पूजा कर लिया है पूजा करने के बाद ये थोड़ा सा वीडियो आप लोगों के लिए भी बनाया है वीडियो बनाना मेरी फेवरिट चीज है तो मैं इस टाइम वीडियो ना बनाओं ये इंपॉसिबल है और इस टाइम मैं बहुत खुस हूँ प्रोडक्टिव हूँ मुझे बहुत अच्छा लग रहा है मन में थोड़ी सांती भी है तो अभी मैं बना रही हूँ चाय और चाय बनाने के बाद चाय पीएंगे और उसके बाद फिर मैं अपनी पढ़ाई है रिविजन है वो करूँगी और आपको दिखाऊंगी तो बेसिकली ये ब्लॉग मेरा मॉर्निंग रूटीन है उसके मन रही केशा लिए बोलॉग मैं वी करके में अलग भ tut न्या है ea मने नजाया चाय अवर नहीं चयले बनाया है तो अस्तों उसतों ने बनातफी चैनल के लिए ज Haz j deploy आपनी मैं जो एसे नाये को मैं बना यह है है जैसे भी लाइफ है जो भी चीज़े है तो प्रिपरेशन के टाइम में मैंने जैसा जैसा कुछ किया है वो इस पर है बाकी कुछ ऐसे messages भी आप लोगों को देना चाहती हूं तो वो सारा चीज इस चैनल पर है और मोर ओफ रे पर हम बहुत सारी बाते डिस्कूस करेंगे तो इस्पेशली मैं चाहती हूं कि आप लोग में को बताएं कि किस चीजे कौन सी टाइप की चीजे आप देखना चाहते हो क्या चाहते हो कि मैं बताऊं तो जस्ट ऐसे बताना कि कैसे क्या करना है एंड या फिर अभी आपको कि अपनी बाट ले जाना बोल गए था और रात में में को डिहटरिशन की प्रॉब्लम हो गई थी और इतना बुरा लग रहा था ना मैं क्या बताऊं और आज कि मौसम मुझे लग रहा है वेस्टर इस्टर्विंस हो रहा है क्योंकि अभी ये बारिश वारिश भी हो अब ही मेरे इकल जैसे कि मैंने पिछले व्लॉक में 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 जाना था कि ओशन करेंट पढ़ाया गया था तो अभी मैं बैठ के वही रिवाइस करूंगी अच्छे से और उसको पढ़ूंगी और आपको भी बताती हूं आप भी देखिए एंड इस टाइम मैंने अपनी नोट्स और आइपैड पे काम कर रही हो तो अगर आपके पास डिजिटल चीजे है तो उसका भी एक फायदा रहता है कि आप आपको युनो मुझे लगता है कि बहुत बार में रसे लोग पुछते है कि आप आइपैड पे सारा काम करते हो या फिर नोट्स पे तो मैं अगर पूरा साल का निश्रेपर आता है और दिवाली वगएर पे ओफर रहता है तो ले लो तो सही रहता है और जैसे कुछ चीजे है आपका लिखने काम अबने कर रहा है आप अपने आइपैड में रख लो और कुछ चीजे ऐसे प्राक्टिस करनी है आइपैड यूनो पिछली भी ब्लॉग में अपने जिकर किया है कि जब आप एक्जाम देने जाते हो ना तो आप एसी वाला रूम एक दव अची चेर अची टेबल बिल्कुल भी नहीं मिलती जो गौर्मेंट स्कोल होते हैं उसी में हमारा सेंटर जाता है और इस्पेशली जो यूपी उपी से हैं उन लोगों का तो सेंटर ऐसी जगा जाता है ऐसे स्कोल में जाता है कि क्या ही बता मैं तो फैन भी चलते हैं वक्त पतनी खड़-खड़-खड़ के आवाज करता रहता है एंड मैं अभी ऐसे बहुत सारे एक्जाम दी हूं जो ये गुरूप सी विगर अगर अगे थ करते हैं वो इतना अच्छा ट्रीट करते हैं मैं आपको क्या बता हूं एंड बाग की जगब पे मैंने ऐसे कुछ हाई-कोर्ट अलाबाध हाई-कोर्ट आरो-आरो का एक्जाम देने गई थी मैं इतना बैडली ट्रीट करते हैं लोगों को मतलब उनको बोलने का भी सेंस नह लोगों को नोडिफिकेशन भी नहीं पता रहते हैं हर एक सीट पर सीन क्रियेट करते हैं तो मुझको नहीं अच्छा लगता और किसी एक्जाम पे इतना ज्यादा कमफुटेबल नहीं फील कर आते हैं जितना यूपी स्चेकर एक्जाम देने जाओ तो फिल कर आते हैं बस उस हिसाब से थोड़ा प्रैक्टिस करते रहना चाहिए गर्मी में भी रह लेना चाहिए, नोट्स पे जित्ता हो से के उत्ता लिखना चाहिए, मेरा तो यही मानना है, बाकी आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हो, तो मैंने जो है, अभी एक सेशन कंप्लेट कर लिया है, रि NCRT रिवाइस करनी थी, तो मैंने सुचा, आज ऐसे कभी मेरा कुछ नहीं पढ़ने का मन हो रहा होता है, तो मैं यह NCRT रिवाइस कर लेती हूँ, मुझको अच्छा लगता है यह बुग पढ़ना, एंड मैं सच बताओं, तो आज मेरा लाइवरेरी जाने का भी बिलकुल और देखो, बहुत सकेगा तो साम तक मोड बनेगा तो जाओंगी, नहीं तो नहीं जाओंगी, बहुत जादा तीज हवा चल रही है, और मेरे रूम के सामने एक पेड है, और उसकी वज़ा से मतलब इतनी अच्छी हवा आती है, बहुत अच्छा लगता है, बढ़ थंडी म किया था, एक चीज का, तो यह आया अभी, तो मैं सुची कि आप लोगों वो भी दिखाती हूँ, यह वैसे ज़्यादा तक गर्ल्स के लिए यूसफूल होगा, तो यह है टोट बैग, इसको मैंने देखा था, ऐसे ओनलाइन, तो मुझे बहुत अच्छा लगा था, तो अच्छा देखा था, तो यह जो भी जाते होंगे तो उनके लिए आइटेंग सही है, मतलब इसमें बहुत सारी मटेरियल आप चीजे रख सकते हो, बहुत सारी बॉक बोटल वगरा डालने के बाद ऐसा लग रहा है, आइम वरी कंफूज, लिट मी नो की कैसा है,